परम प्रिय Deoghar वासियों, श्री दीपू पंडा प्रयागराज इलाहाबाद काली मछली वाले के अनुसार तीर्थराज प्रयाग में आप Deoghar वासियों के ठहरने, चाय नाश्ता एवं भोजन हेतु दशाश्वमेध घाट पर गंगा किनारे दशाश्वमेध महादेव मंदिर के पीछे दारागंज इलाहाबाद में बाबा बैद्यनाथ धाम आश्रम पंडा धर्म रक्षणी सभा शाखा प्रयागराज में स्थापित किया गया है। इस आश्रम की संपूर्ण स्थापना में लगभग 12 लाख रुपए खर्च किए गए हैं, जिसमें आपके सहयोग से 8 लाख रुपए प्राप्त हुए हैं, परंतु ब्याज सहित बाकी राशि 4.5 लाख रुपए जो अभी भी कर्ज के तौर पर बनी हुई है, इसके भुगतान के लिए आपसे सहयोग की अपेक्षा है। ध्यान रहे, आगामी 30 सितंबर तक ही आश्रम की बकाया राशि का भुगतान करना है, अन्यथा आश्रम का प्राइवेट लोन और कोर्ट में इकरारनामा होने के कारण आश्रम को बेचना पड़ सकता है। मजबूरन पूर्व में प्राप्त सहयोग राशि सभी दानदाताओं को वापस करना पड़ेगा। इसके लिए आश्रम के प्रबंधक श्री दीपू पंडा प्रयागराज का कोई दोष नहीं होगा। दान देकर आश्रम को बचाने के इच्छुक श्रद्धालु जल्द से जल्द संपर्क करें। निवेदक स्वर्गीय दीनानाथ पंडा के पौत्र व भोग और मोक्ष के पंडा श्री दीपू पंडा, काली मछली वाले, समस्त Deoghar जिला के पंडा। मोबाइल नंबर 09415349015 या 09335100924। आपसे प्राप्त राशियों का ब्यौरा अगले वर्ष पत्रिका के माध्यम से आप तक पहुंचाई जाएगी। श्री दीपू पंडा जी से Deoghar में मुलाकात के लिए 30 सितंबर तक इस पते पर सुबह 10 बजे के पहले संपर्क कर सकते हैं। पता याद रखें, श्री सत्यनारायण पंडित जोगन महाराज जी के मकान में, RL Sarraf road, बाबू साहित्य किताब दुकान के पीछे वाली गली में। विशेष सूचना, कृपया ध्यान दें, उत्तर प्रदेश की सरकार द्वारा पंडा धर्म रक्षणी सभा शाखा प्रयागराज के नाम पर प्रयाग में लगने वाले प्रत्येक वर्ष माघ मेला में निःशुल्क सुविधा जैसे टेंट, बांस की बाउंड्री, नल, विद्युत, शौचालय आदि की सुविधा प्राप्त की जा चुकी है। आने वाले सन 2019 के अर्ध कुंभ मेला में लगभग 10 से 15 लाख रुपए की सुविधा सरकार द्वारा जारी कराने का प्रयास किया जाएगा, ताकि Deoghar के श्रद्धालुओं का निःशुल्क कल्पवास व स्नान आदि कराया जा सके। आप जरूर दें अपना अमूल्य योगदान। प्रयाग में बचाएं Deoghar का सम्मान।